हेलो फ्रेंड, इस video में हम बात करेंगे ncl exam 2020 में जो हमारी टेक्नीशियन में जो फिटर टर्नर मशीनिस्ट और इलेक्ट्रिशियन की वैकेंसी निकली है, उन सभी के लिए जो हमारी best book हैं उन सभी के बारे में हम इस video में डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये सभी बुक्स जो हैं हमारे यहाँ पे सिलेक्शन में के लिए आपको काफ़ी हेल्प करेंगी, ठीक है। तो इन सभी video को यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे हम मैकेनिकल फोरमैन के लिए ऑलरेडी video बना चुके हैं, उसके लिए कौन सी best book होगी तो वो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा और भी हमारी जो video हैं जिसमें हमने एनसीएल की सैलरी, फैसिलिटीज़ एंड पिछले वर्ष के जो प्रश्न पत्र हैं उन सभी को हमने अपने चैनल की प्लेलिस्ट northern coalfield limited में डाला हुआ है, तो उन्हें भी आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए video को अब शुरू करते हैं। बुक के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर इस एग्ज़ाम में, ncl exam में आपका 70% टेक्निकल और 30% जनरल सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको अपना टेक्निकल स्ट्रॉन्ग रखने के साथ साथ अपना जनरल सेक्शन भी आपको अच्छे से कवर करना होगा। तो मैं इस video में आपको टेक्निकल के साथ साथ जनरल सेक्शन की कौन सी बुक आपको पढ़नी होगी जो आपके सिलेक्शन में हेल्प करेंगी, वो सब भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल सेक्शन में रीजनिंग सब्जेक्ट की। तो रीजनिंग को आप ये अरिहंत की जो बुक है, आर के झा इसके राइटर हैं, ये बुक आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपका जो है यहाँ पे जनरल सेक्शन में जो रीजनिंग है वो ज़्यादा मार्क्स का यहाँ पे नहीं आएगा। तो इसके लिए आप ज़्यादा बड़ी या मोटी बुक ना पढ़ें, आप छोटी से छोटी बुक पढ़ें जिससे आपका सारे जो टॉपिक हैं वो सब कवर हो जाएँ, ठीक है। उन सभी की नॉलेज आपको मोटी मोटी यहाँ पे एग्जाम में होनी चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे जनरल सेक्शन में ध्यान देना है, पर उतना नहीं देना क्योंकि 30% का ही है, तो आपको अपने टाइम का 30% ही यहाँ पे जनरल सेक्शन पर कंज्यूम करना होगा, ठीक है। तो रीजनिंग की आप अरिहंत की बुक ले सकते हैं, आर के झा राइटर की, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये काफ़ी अच्छी बुक है इस तरह के एग्जाम के लिए। नेक्स्ट बुक मैथ के बारे में अगर डिस्कस करें, क्योंकि मैथ भी यहाँ पे एग्जाम में आएगा आपके, तो मैथ की आप जो आर एस अग्रवाल की बुक ले सकते हैं, एस चंद पब्लिकेशन की, ठीक है। लेकिन इस बुक के आपको टाइप 1 के ही क्वेश्चन यहाँ पे एग्जाम में करके जाएँगे, ठीक है, क्योंकि टाइप 2 यहाँ पे काफ़ी मतलब हैवी हो जाएगा, काफ़ी डिफिकल्ट है, तो आपको जो है टाइप फर्स्ट के ही क्वेश्चन सभी करने हैं। और आपको क्या है सभी टॉपिक जो एग्जाम में आए हुए हैं सिलेबस में, उन सभी टॉपिक को आपको अच्छे से कवर करके इससे जाना होगा। सिलेबस की video हमने ऑलरेडी डाली हुई है, वो आप देख सकते हैं, वो ही टॉपिक आप एग्जाम के लिए कंप्लीट करिएगा, ठीक है। तो ये बुक इस एग्जाम के लिए अच्छी होगी, लेकिन आपको इस बुक में हर चैप्टर में टाइप 1 एंड टाइप 2 जो दो टाइप के क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आपको सिर्फ टाइप 1 ही सॉल्व करके जाएँ एग्जाम में, वो ही यहाँ पर काफ़ी होगा, क्योंकि ज़्यादा टाइम मैथ को देने से कोई फ़ायदा नहीं है, आपको अपना ज़्यादा टाइम यहाँ पर टेक्निकल सेक्शन में देना होगा, ठीक है। तो मैथ के लिए आप ये बुक ले सकते हैं आर, आर एस अग्रवाल की।
नेक्स्ट बुक हम टेक्निकल सेक्शन से बात करेंगे और ये है फिटर ट्रेड, जिसमें टर्नर मशीनिस्ट और डीजल मैकेनिक तो है नहीं ट्रेड, टर्नर मशीनिस्ट और फिटर ट्रेड के लिए आपकी जो एनसीएल में आ रहे हैं टेक्नीशियन के लिए, उन सभी के लिए बात करते हैं। तो ये वाली जो बुक है आपकी यूथ कंपटीशन टाइम के लिए, वो यहाँ पर बेस्ट होगी। वेल्डर वाले भी इस बुक को देख सकते हैं। इस बुक में जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए गए हैं, जो अब तक SAIL GAIL BHEL N H P C N T P C या अदर पी एस यूज एग्जाम में आ चुके हैं, उन सभी क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो हमेशा ही जो ncl exam हो या फिर कोई भी एग्जाम हो, वो हमेशा क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को ही उठाकर एग्जाम में डालते हैं। तो ये बुक इस एग्जाम के लिए आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है, क्योंकि हमेशा ही एग्जाम में ऐसा तो है नहीं कि आईटीआई एग्जाम के लिए आपको नए क्वेश्चन देगा बना के, ऐसा कभी नहीं होता है। नब्बे परसेंट आपके प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन आपके डालते हैं। तो इस, इसके लिए आपकी ये फिटर ट्रेड की जो बुक है, ये टर्नर फिटर, टर्नर और मशीनिस्ट के लिए बेस्ट होगी, आप देख सकते हैं। और ये है यूथ कंपटीशन टाइम की, ये बुक आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, ले सकते हैं। ये बुक सबसे बेस्ट होगी, नंबर एक की बुक यही है फिटर ट्रेड वालों के लिए। इस बुक को एग्जाम में पढ़कर ज़रूर जाएं, क्योंकि इसके बिना सिलेक्शन तो इम्पॉसिबल हो ही सकता है। इम्पॉसिबल तो नहीं, सिलेक्शन ले भी लोगे, लेकिन अगर ये बुक आप पढ़ लोगे तो एक सोने पे सुहागे वाली बात हो जाएगी। बहुत ही अच्छी बुक है, मैंने खुद पढ़ी है, तो आप इसे ले सकते हैं फिटर ट्रेड की। लेकिन ये बुक आप तभी पढ़ पाओगे अगर आपकी थ्योरी अच्छे से कंप्लीट है। अगर आपकी थ्योरी ऑलरेडी कंप्लीट है तो आप ये वाली बुक ले सकते हैं। अगर आपकी थ्योरी कंप्लीट नहीं है तो उसके लिए आपको एक अलग से बुक लेनी। अगर आपकी थ्योरी ठीक से कंप्लीट नहीं है तो आप ये फिटर ट्रेड की उपकार पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं। इससे आप अपनी थ्योरी कंप्लीट करने के बाद में यूथ कंपटीशन की बुक ले सकते हैं, ठीक है। तो ये बुक भी अच्छी है, फिटर ट्रेड थ्योरी जो है उपकार पब्लिकेशन की है आईटीआई वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो ये दो बुक हैं, अगर आपकी थ्योरी कंप्लीट नहीं है तो आप उपकार पब्लिकेशन की फिटर ट्रेड थ्योरी ले सकते हैं, और अगर आपकी थ्योरी कंप्लीट है तो यूथ कंपटीशन की तो आप ज़रूर ही ले लें, ठीक है। तो ये दो बुक फिटर ट्रेड के लिए हो गई हैं। और ये जो बुक है ये फिटर, टर्नर और मशीनिस्ट और प्लस वेल्डर, चारों ट्रेड के लिए ये वाली बुक जो है आपकी बेस्ट होगी। तो आप सभी जो टेक्नीशियन हैं इन चारों ट्रेड वाले, ये इस बुक को ही ज़रूर ले लें एक बार, ठीक है। तो ये बुक काफ़ी अच्छी है। इसके बाद हम बात करते हैं इलेक्ट्रीशियन के लिए। इलेक्ट्रीशियन के लिए भी एक यूथ कंपटीशन टाइम की ये बुक आती है, जिसमें आपके ISRO technician, H L, T S D C, C R P F constable या फिर ट्वेल्व ऑपरेटर में आए हुए सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को इसमें डाला हुआ है। जितने भी अभी तक पी एस यूज वगैरह ने एग्जाम कराए हैं वो सभी इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। इसमें आपके छत्तीस सौ तिरासी इसने बताया है वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और पच्चीस सौ ऑन लाइनर है, वन लाइनर है, ठीक है, वन लाइनर है, एक लाइन में जिनको सॉल्व किया गया है। तो इतने क्वेश्चन हैं लगभग, ये हैं आपके साढ़े पाँच हज़ार क्वेश्चन के आसपास इसमें मिल जाएंगे आपको। काफ़ी अच्छी बुक हो जाएगी आपके लिए एग्जाम के लिए, अगर सारे एम सी क्यूज़ आप लगा लेते हैं इलेक्ट्रीशियन वाले, ठीक है। तो ये बुक आपको ncl exam में सिलेक्शन में काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर आपकी थ्योरी कंप्लीट है तो आप ये बुक जरूर ले लें, क्योंकि सिलेक्शन के लिए काफ़ी बेस्ट होगी।
इस बुक की एक खासियत मैं बता दूं, अगर आप एग्ज़ाम देकर आओगे तो सत्तर में से पचपन से साठ क्वेश्चन आपको इसी बुक से रिपीटेड मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैं इन बुक को आपको प्रेफर कर रहा हूँ क्योंकि ये बुक काफ़ी बेस्ट होंगी। यहाँ से क्वेश्चन मतलब ये मान लो कि आप एट्टी परसेंट क्वेश्चन लगभग हर एग्ज़ाम में रिपीट होते ही होते हैं, तो एट्टी भी नहीं होंगे तो साठ परसेंट भी अगर हमें हेल्प मिल जाएगी यहाँ से, पचास परसेंट भी हेल्प मिल जाती है तो हमें काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि उन क्वेश्चन पे हमें सोचना नहीं पड़ेगा, हम एज it is जाके वहाँ पे मार्क कर सकते हैं और उनमें हमारा निगेटिव या निगेटिव तो है ही नहीं, लेकिन हमारा मतलब गलत नहीं होएगा क्वेश्चन, जो हमें फ़ायदा मिल सकता है, ठीक है। तो ये दो बुक हैं जो मैंने बताई हैं, इलेक्ट्रीशियन, फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट, इन सभी के लिए ये बुक काफ़ी हेल्पफुल होंगी, तो आप इन दो बुक को तो ज़रूर ही लें, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या फिर और कोई हेल्प अगर आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर सभी video को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये video अगर आपको अच्छी लगी है तो video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.